Ratan Lal बोल रहा हूँ। नमस्कार, गुड आफ्टरनून, जय भीम साथियों। काम की बात लाल की क्लास में आपका स्वागत है और पेश है AmbedkarNama एपिसोड नंबर 189। जैसा कि आप जानते हैं, लगातार एपिसोड कर रहा हूँ अंबेडकर के धर्मांतरण के मुद्दे पर, और मुझे लगता है कि 50 से ज़्यादा एपिसोड मैं धर्मांतरण के सवाल पर बना चुका हूँ। अब ये अपने अंतिम स्टेज में है और कुछ एपिसोड्स और इस पे बनेंगे। और आज हम आपसे ये चर्चा करने जा रहे हैं कि औपचारिक शुरुआत डॉक्टर अंबेडकर के धर्मांतरण की कैसे हुई। दिनांक 23 सितंबर 1956 उन्होंने नई दिल्ली में बौद्ध धर्म अपनाने की घोषणा की। उन्होंने लिखा कि मेरे द्वारा बौद्ध धर्म अपनाने अपनाने की तिथि एवं स्थान का निर्धारण अब अंतिम दौर में है। यह नागपुर में दशहरा के दिन अर्थात 14 अक्टूबर 1956 को सुबह 9 बजे से 11 बजे के बीच होगा और शाम को उसी दिन मैं सभा को संबोधित करूंगा। 23 सितंबर 1956। इस कार्यक्रम से संबंधित विस्तार से पूरी सूचना जो है प्रबुद्ध भारत साप्ताहिक में प्रकाशित हुआ था और यह सूचित किया गया था कि जो भी धर्मांतरण के लिए इच्छुक हैं, जो बदलना चाहते हैं अपना धर्म, उसकी उम्र कम से कम 18 वर्ष होनी चाहिए। इस कार्यक्रम को आयोजित करने का पूरा दायित्व भारतीय बौद्ध परिषद की नागपुर शाखा को सौंपा गया था। समिति के अध्यक्ष श्री डब्ल्यू एम गोडबोले उनका नाम था, ने इसी के हिसाब से एक पूरा पर्चा प्रकाशित करवाया था। सो ये पूरा सीरीज अब चलेगा तीन चार एपिसोड की क्या-क्या हुआ था धर्मांतरण के दौरान और क्या-क्या भाषण कहे गए थे, इसी पे ये पूरा केंद्रित होगा। उन्होंने जो पर्चा छपवाया था गोडबोले साहब ने, उसमें दो खंड थे। एक था सामूहिक धर्मांतरण की अपील और दूसरा दक्षिणा, मतलब जो डोनेशन की अपील थी, इस बारे में वो छपवाया गया था। उन्होंने छपाया, जो मैं उसको पढ़ता हूँ आपके सामने, कि भारतीय बौद्ध समाज के संस्थापक एवं अध्यक्ष श्रद्धेय डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर नागपुर में 14 अक्टूबर को बौद्ध धर्म अंगीकार करेंगे और यह धर्मांतरण बर्मा के पूज्य भंते पूज्य भिक्षु चंद्रमणि महाथेरा, जो आजकल भारत में हैं, उनके द्वारा संपन्न किया जाएगा।
धर्मांतरण के इच्छुक लोग जो आएँगे धर्मानुष्ठान में वो सब सफ़ेद वस्त्र पहनकर आएँगे। फिर डोनेशन के लिए अपील था कि इस परोपकारी समा, समारोह में लाखों लोग सम्मिलित होने जा रहे हैं। वे भारतीय बौद्ध जन समिति की स्थानीय शाखा को हर संभव सहायता प्रदान करेंगे, क्योंकि बाबा साहब ने इस महान समारोह के प्रबंध का दायित्व, मैनेजमेंट पूरा दायित्व जो है इसी समिति को सौंपा है। वित्तीय सहायता प्रदान करते समय रसीद लेना न भूलें। बाहर के लोग जो दान देना चाहते हैं वो मनी ऑर्डर से भेज सकते हैं, और जो लोग समारोह के संबंध में कोई सहायता करना चाहते हैं वे 30 सितंबर से पहले अंडरसाइंड मतलब गोडबोले साहब से मिले। ये औपचारिक घोषणा के पहले ये विज्ञप्ति 21 सितंबर 1956 को ये गोडबोले साहब ने प्रकाशित की थी। इसके बाद जब 24 तारीख को जब डॉक्टर अंबेडकर ने घोषणा की कि वो बौद्ध धर्म स्वीकार करेंगे विजयदशमी के दिन, तो आखिर उनको बौद्ध धर्म में दक्षिणा कौन देंगे, इसकी, इसको लेकर उन्होंने चंद्रमणि साहब को, भिक्खु चंद्रमणि साहब को एक पत्र लिखा था। वो पत्र लिखा गया था 24 सितंबर को। उन्होंने पत्र में लिखा कि मैं आपको सूचित करना चाहूँगा कि मैंने और मेरी पत्नी ने बौद्ध धर्म अंगीकार करने का निर्णय ले लिया है। धर्मांतरण 14 अक्टूबर 1956 को नागपुर में होगा। समारोह का कार्यक्रम सुबह 9 बजे से 11 बजे तय किया गया है। हमारी इच्छा है कि धर्मानुष्ठान का कार्य आप करें। आप भारत के सबसे वयोवृद्ध भिक्षु हैं, अतः हमारे विचार से धर्मानुष्ठान का कार्यक्रम आपके द्वारा करना ही उचित होगा। आगे पत्र में डॉक्टर अंबेडकर ने लिखा कि हम महसूस करते हैं कि आपकी शारीरिक स्थिति के कारण आपके लिए नागपुर आना कठिन हो सकता है, परंतु हम आपके लिए कुशीनगर से नागपुर तक की हवाई या रेल यात्रा का और नागपुर में आपके ठहरने का प्रबंध कर सकते हैं। हम किसी को भेज सकते हैं जो कुशीनगर से नागपुर तक आपके साथ रहे। कृपया सूचित करें, क्या आप हमारा आमंत्रण स्वीकार कर सकते हैं। हार्दिक धन्यवाद, डॉक्टर बी आर अंबेडकर. आपका बी आर अंबेडकर.
सो इस अवसर अवसर पे प्रबुद्ध भारत साप्ताहिक ने 12 अक्टूबर को एक अपने मैगजीन में एक परिशिष्ट प्रकाशित किया था। उसमें कई सूचनाएं दी गई थी। उस सूचना मैं आपसे साझा करता हूँ। उसमें कहा गया था कि कार्यक्रम सबके लिए निःशुल्क है, परंतु समिति ने उनसे अनुरोध किया कि एक रुपये का चंदा देकर वे सदस्य बन सकते हैं। नागपुर के लोग समस्त खर्चे का वहन करेंगे। स्वागत समिति की सदस्यता पच्चीस रुपये है और ये सबके लिए खुली है। धर्मांतरण का पंजीकरण 11 अक्टूबर 1956 से प्रारंभ है और कार्यालय और कार्यालय धर्मांतरण स्तर स्थल पे भी चलता रहेगा। सभी प्रतिनिधि पंजीकृत रजिस्टर्ड जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनके लिए दो टिकट जारी किए गए हैं जो धर्मांतरण स्थल में प्रवेश करने के लिए उचित उपयोगी होगा। स्वयंसेवकों को सफ़ेद वस्त्र में आने का निर्देश दिया गया है। नागपुर के बाहर से आने वाले स्वयंसेवकों का मार्गदर्शन करने का दायित्व श्री वी के उमरे, श्री सचिदानंद मानके और श्री आर आर पाटिल को सौंपा गया है। लोगों की मांग को ध्यान में रखते हुए बम्बई से नागपुर के लिए एक स्पेशल ट्रेन का आयोजन किया गया है जो 12 अक्टूबर को रात में नौ बजकर पंद्रह मिनट पर चलेगी और उसके हिसाब से ही रेल अधिकारियों को भी नोटिस प्रकाशित किया गया है। इन सब के बावजूद नागपुर जाने वाली तमाम ट्रेनें भरी हुई थी और जहां भी वो ट्रेनें रुकती लोग आकर उस ट्रेन में शामिल हो, हो जाते, भीड़ बढ़ती जाती। इन लोगों के ठहरने का प्रबंध नागपुर के स्कूल में किया गया था और जो सभा का जो धर्मांतरण का जो स्थल था वह नागपुर में vaccine institute south Ambazari road के पास खुले मैदान में इसकी व्यवस्था की गई थी। मैदान को बांसों की परतों से ढका गया था और पूरे पंडाल में तकरीबन तीन हज़ार बल्ब का आयोजन किया गया, लगाया गया था। स्त्रियों के लिए अलग प्रबंध किए गए थे और पूरे कार्यक्रम की पूरी एक छोटी सी पुस्तिका बनाई गई थी। उसको बनाया था कावड़े साहब और डब्ल्यू एम गोडबोले साहब ने। पूरा शेड्यूल क्या होगा कार्यक्रम का उसकी पूरी एक पुस्तिका बनाई थी और उसको उन्होंने डिस्ट्रीब्यूट किया था। उसमें मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। तेरह तारीख, तेरह अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन शाम पाँच से आठ बजे शाम में श्री परित्राणा और शाम में आठ बजकर दस मिनट पे महामंत्री महाबोधि सोसाइटी श्री वली सिन्हा का भाषण और उसके बाद बुद्ध के जीवन और भारत में सुविदित बौद्ध स्थलों पर मैजिक लालटेन का प्रदर्शन, कि लालटेन चित्रदर्शी लालटेन का प्रदर्शन कि उसको दिखाया जाए लोगों को, जो भी वहाँ पे भागीदार आएंगे उनको दिखाया जाए, बौद्ध साहित्य और इतिहास के महत्व को दर्शाया जाए। फिर चौदह तारीख का कार्यक्रम दिया हुआ था कि ग्यारह से ग्यारह पच्चीस महाबोधि समाज कलकत्ता द्वारा बी आर अंबेडकर को बुद्ध की मूर्ति की भेंट। शाम छः सात बजे महाबोधि समाज के मंत्री श्री वली सिन्हा का भाषण। शाम आठ बजे, आठ बजकर ग्यारह, आठ से ग्यारह मिलिंद कॉलेज औरंगाबाद द्वारा एक मराठी नाटक युग यात्रा का मंचन और सोमवार पंद्रह तारीख को आठ से ग्यारह के बीच बी आर अंबेडकर का भाषण। यह छपा था नवयुग में दिनांक 21 अक्टूबर 1956 को। अगले एपिसोड में हम बताएंगे कि 14 अक्टूबर को जब धर्मांतरण का पूरा कार्यक्रम चल रहा था उस समय क्या-क्या हुआ था, डॉक्टर अंबेडकर ने क्या कहा था, क्या प्रतिज्ञाएं ली थी, ये तमाम बातें आपको अगले एपिसोड में मैं बताऊंगा। ये एपिसोड एक एक जो घटनाक्रम है, जो धर्मांतरण को लेकर जो इवेंट्स हो रहे थे, उस इवेंट्स का एक तरह से समझिए मैं जीवंत रूप आपके सामने लेकर आना चाहता हूं। और मैं ये सारी बातें कोई कथा, कोई कपोल कल्पना नहीं है, ये सारी बातें जो किताब छपी है महाराष्ट्र सरकार से और भारत सरकार से, उस किताब के बेसिस पे कह रहा हूँ। आप अगर देखना चाहें तो अंग्रेजी की जो बाबा साहब की राइटिंग है, वॉल्यूम सत्रह पार्ट तीन पेज नंबर 524 से पाँच सौ अंठावन, लंबा है, तीस बत्तीस पेज का है, पेज 524 टू 528। अगर हिंदी का देखना चाहते हैं तो वॉल्यूम 37 पेज नंबर 498 ऑनवर्ड्स आप देखिए। तो आज ये धर्मांतरण का जो पूरा समारोह था उसकी प्रक्रिया की शुरुआत कैसे हुई, ये मैंने आपसे बात की। अगले एपिसोड में आपका बता, आपको बताऊंगा कि 14 अक्टूबर को नागपुर में धर्मांतरण कार्यक्रम में, समारोह में क्या-क्या हुआ था। शुक्रिया साथियों, मैं अपने हिस्से का काम कर रहा हूं और आप जानते हैं कि AmbedkarNama एक मुहिम है, अंबेडकर साहब के विचारों को, उनके पूरी गतिविधियों को एक डिजिटल फॉर्म में आप सबके बीच ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचाने का। इसलिए आपसे आग्रह है कि मैं अपने हिस्से का काम करता हूं और आपको अपने हिस्से का काम करना चाहिए। So keep watching and keep sharing AmbedkarNama. Thank you very much साथियों। अगले एपिसोड में आज ही शाम फिर मुलाकात होगी। Thank you very much.